गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि किस तरह से हम लोग सेटTimeout और setInterval का इस्तेमाल कर सकते हैं। setTimeout का इस्तेमाल हम लोग तब करना चाहेंगे जब हम लोगों को कुछ टाइम के बाद अपनी JavaScript को एग्जीक्यूट करना होगा। setInterval को हम लोग यूज़ करेंगे जब हम लोगों को बार-बार after a set period of time अपनी JavaScript को एग्जीक्यूट करना होगा। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में और देखते हैं इन दोनों मेथड्स को। Let's get started. So guys अब हम लोग बात करने वाले हैं setInterval की और setTimeout की कि ये क्या होते हैं, और बहुत ही कमाल की चीज़ है। मैं आप लोग को दिखाता हूँ एक Repl बनाकर, और ये एक ऐसी चीज़ है जो कि शायद आप लोग JavaScript में बहुत ज़्यादा यूज़ करने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं अपनी Repl खोल लेता हूँ और इसका जो टाइटल है वो भी सेट कर देता हूँ एंड setInterval, ठीक है। और हम लोग JavaScript में आ जाते हैं क्योंकि हम सिर्फ JavaScript से ही काम करने वाले हैं। अगर मान लो मैं यहाँ पर लिखता हूँ अलर्ट हेलो, ठीक है, तो आप लोग भी कहोगे कि यार ये कैसा मजाक है, अलर्ट हेलो लिखा है तो हेलो अलर्ट हो जाएगा भाई, ठीक है, कोई इतनी बड़ी रॉकेट साइंस उसमें है नहीं, ठीक है। लेकिन अगर मैं आपसे कहूँ कि यार यही अलर्ट मैं देखना चाहता हूँ चार सेकंड के बाद, ठीक है, और जब ये स्क्रिप्ट एग्जीक्यूट हो जाए उसके बाद, ठीक है, जैसे मान लो मैं यहाँ पर अलर्ट हेलो लिखता हूँ, ठीक है, और इसके बाद मैं लिखता हूँ setTimeout, और इसके बाद मैं लिखता हूँ, आ, एक फंक्शन, ठीक है, और उसको मैं यहाँ पर कंप्लीट कर देता हूँ ज़रा। setTimeout के अंदर जो फंक्शन लिखा हुआ है उसको एक फंक्शन है, ठीक है, और मैं उसके अंदर क्या कर रहा हूँ, मैं लिख रहा हूँ अलर्ट और I am inside of setTimeout, ठीक है। ये करने के बाद मैं कॉमा लगाकर मान लो दो हज़ार लिखता हूँ, दो हज़ार मतलब दो हज़ार मिली सेकेंड्स। अभी मैं इस पेज को रिलोड करूँ अगर, तो आप लोग देखो एक तो हेलो आ गया, मैंने ओके कर दिया, और जैसे ही दो सेकंड्स पूरे हो गए क्या आया, I am inside of setTimeout, ठीक है। अगर मैं इसको दोबारा से रिलोड करूँ, इस हेलो को मैं डिसमिस कर दूँ, और इसके बाद देखो I am inside of setTimeout आ गया। तो कभी भी JavaScript में आपको कोई टास्क को टालना है, क्या करना है, किसी भी टास्क को अगर टालना है तो आप setTimeout का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। मान लो यही काम मैं पाँच सेकंड बाद करना चाहता हूँ, ठीक है, तो मैं काम करता हूँ इस हेलो को डॉक्यूमेंट डॉट राइट कर देता हूँ, डॉक्यूमेंट डॉट राइट हेलो, और देखो यहाँ पर हेलो हो गया, और पाँच सेकंड के बाद मुझे एक अलर्ट देखने को मिलेगा और वो मुझे देखने को मिल गया है, ठीक है, आप देख सकते हो। अब मैं यहाँ पर आप लोग को दिखाता हूँ, मान लो मैं लिखता हूँ let a is equal to setTimeout और कंसोल डॉट लॉग ए करता हूँ मैं, ठीक है। तो मैं अगर आप लोगों को कंसोल दिखाऊँ रिलोड करके, तब आप लोग देखना यहाँ पर वन लिख कर आ रहा है, ठीक है। ये क्या है, ये वन क्या है, ये टाइमर आईडी है, ठीक है। अब देखो पाँच सेकंड के बाद setTimeout यहाँ पर ये इस तरह से आ गया, ठीक है। अब यहाँ पर देखो आप लोग कि वन लिख कर आ रहा है, वन क्या है, टाइमर आईडी है, ठीक है। अब मान लो कि मैं इसको कैंसिल करना चाहता हूँ, ठीक है, तो मैं क्या करूँगा, लिखूँगा क्लियर टाइम आउट, ठीक है, और मैं लिख दूँगा ए, ठीक है।
ये करने के बाद अगर अब मैं इसको रिलोड करूँ तो पाँच सेकंड के बाद कुछ भी नहीं होने वाला, क्योंकि मैंने क्लियर कर दिया अपने टाइम आउट को। अब आप कहोगे यार ये क्या चल रहा है,
ये क्या है?
इसको ज़रा क्लियरली समझा दो। मैं क्लियरली समझाता हूँ आप लोगों को क्या चल रहा है ये। देखो, मैं क्लियर टाइम आउट अगर करता हूँ तो इसका मतलब कि मैं ये वाले SetTimeout के एग्जीक्यूशन को स्टॉप कर रहा हूँ, ठीक है। अब इसको क्यों यूज़ करना है, कब यूज़ करना है, कैसे यूज़ करना है, ये बताता हूँ। मान लो मैंने यहाँ पर लिखा लेट, मान लो लिखा मैंने बी इज इक्वल टू, और मैं लिख रहा हूँ prompt do you want to run the SetTimeout, ठीक है। मान लो मैंने कुछ इस तरह से करा और यस या नो आप लिख सकते हो। अगर यस लिखा, आ, अगर नो लिखा, अगर नो लिखा, if no equals to equals to B, तब मैं क्या करूँगा, clear time out. Wow it works, बढ़िया यार। तो मैं सिंपली कहूँगा कि भाई क्लियर टाइम आउट कर दो, वरना क्लियर टाइम आउट मत करो, ठीक है। अब देखना आप लोग यहाँ पर, अगर मैंने यहाँ पर इसको रिलोड किया, अभी मुझसे पूछेगा करना है, हाँ भाई करना है, यस, ठीक है। तो पाँच सेकंड के बाद क्या होगा, अभी से मुझे ये दिख जाएगा, लेकिन अगर मैं एन कर दूंगा तो ये नहीं दिखेगा, ठीक है। तो कभी भी मुझे कैंसिल करना है, मान लो मैंने SetTimeout चला दिया, अब मुझे कैंसिल करना है SetTimeout को, तो मैं कर सकता हूँ। अब मैंने नो कर दिया तो ये SetTimeout नहीं दिखेगा मुझे बिल्कुल भी, ठीक है, क्योंकि मैंने नो कर दिया यहाँ पर, ठीक है। I hope कि आप लोग समझ गए कि ये किस तरह से काम कर रही हैं चीज़ें, ठीक है। अब देखो यहाँ पर नोट्स में आ जाते हैं कि मैंने क्या लिखा हुआ है SetTimeout के बारे में, ठीक है। यहाँ देखो आप, SetTimeout allows us to run a function once after a given interval of time, after the interval of time लिख दिया मैंने, after a given interval of time, ठीक है। Syntax of SetTimeout is as follows, आपको एक टाइमर आईडी रिटर्न में मिलती है, ठीक है, और SetTimeout, उसके बाद आप एक फंक्शन दे सकते हैं, उसके बाद आप डिले दे सकते हैं और इस फंक्शन के आर्ग्यूमेंट्स दे सकते हैं। तो ये चीज़ भी देख लेते हैं एक बार, ठीक है। मान लो मैंने एक फंक्शन लिखा, मैं लिखता हूँ const sum is equal to एक फंक्शन, ठीक है, जो कि रिटर्न कर रहा है ए प्लस बी। अब मान लो मैं रन करना चाहता हूँ, और मान लो ये ना कंसोल लॉग भी करता है, ठीक है, ये कंसोल लॉग भी कर रहा है, मान लो किसको कंसोल लॉग कर रहा है ये, कुछ इस तरह से कंसोल लॉग कर रहा है, यस I am running, ठीक है, मान लो ये भी कर रहा है ये। अब मैं रन करना चाहता हूँ, मैं रन करना चाहता हूँ किसको, मैं सिंपली रन करना चाहता हूँ, एक मिनट यार मैं ये अलर्ट्स हटा देता हूँ, काफ़ी दिक्कत दे रहे हैं अलर्ट्स मुझे, बिग बॉस मुझे दर्द हो रहा है। अब मैं क्या करूँगा, सम ए कॉमा बी को रन करना चाहता हूँ, वो भी दो सेकंड्स के बाद, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिख दूंगा SetTimeout, और सबसे पहले फंक्शन का नाम लिख दूंगा, फिर मैं इसके बाद वन कॉमा टू लिख दूंगा इस तरह से। अभी मैं इसको कुछ इस तरह से करूँगा और रिलोड करूँगा, तो आप लोग देखना यहाँ पर सम हो जाएगा ये, यस I am running लिख कर आ गया, देखो एक सेकेंड के बाद, ठीक है। क्या ये आ, सही से रिटर्न कर रहा है, ठीक है। मैं यहाँ पर एक काम और करता हूँ, मैं यहाँ पर ए प्लस बी भी कर देता हूँ, ठीक है। और मैं एक काम करूँगा, ए प्लस बी पहले वैल्यूएट हो जाए, उसके बाद ये मुझे दिखा दे। तो यस I am running three लिख कर आना चाहिए एक सेकेंड के बाद। यस आ रहा है, बढ़िया, ठीक है, इट वर्क्स। तो हम बाद में आर्ग्यूमेंट्स भी दे सकते हैं फंक्शन के, और ये आर्ग्यूमेंट्स कितने भी हो सकते हैं। मान लो मैं यहाँ पर एक सेवन कर दूँ और यहाँ पर मैं सी भी कर दूँ, ठीक है, और यहाँ पर प्लस करके सी कर दूँ मैं, और मैं इसको रिलोड करूँ, और आप लोग देखना मैं इसको रिलोड करूँगा, यस I am running ten आ गया। क्यों टेन आया? एक प्लस दो प्लस सात टेन होता है, ठीक है, तो इसलिए टेन आया लिख कर। आई होप कि सबको क्लियर है कि ये कैसे काम कर रहा है, क्यों काम कर रहा है। और अब मैं क्या करूँगा कि आप लोगों को वापस से यहाँ पर लेकर चलूँगा। ये टाइमर आईडी रिटर्न करता है कुल मिला के, ठीक है। सेट टाइम आउट मैंने लिखा, फंक्शन डिले आर्ग्यूमेंट वन, फिर उसके बाद आर्ग्यूमेंट टू, ठीक है। Clear time out is use to cancel the execution in case we change our mind. For example अगर आपने टाइमर आईडी ले ली, इसके बाद क्लियर टाइम आउट आप कर सकते हो और कैंसिल हो जाएगा इसका एग्जीक्यूशन। बहुत ही सिंपल सी चीज़ है। SetInterval method has a similar syntax as set timeout. Let timer ID is equal to set interval. अब देखो सेट टाइम आउट और सेट इंटरवल में क्या डिफरेंस है, बिल्कुल सिमिलर सिंटेक्स है, बट सेट इंटरवल क्या करता है ये बता देता हूँ आपको। सेट इंटरवल क्या करता है कि बार बार रन करता रहता है। जैसे कि सेट टाइम आउट में मैंने क्या किया, मैंने कहा कि इस फंक्शन को रन कर दो एक सेकंड के बाद, सिर्फ एक बार। सेट इंटरवल में क्या होगा, हर एक सेकंड में रन करते रहो। दोबारा बताता हूँ, सेट टाइम आउट का मतलब कि इस फंक्शन को रन कर दो एक सेकंड के बाद या दो सेकंड के बाद या सेट सेकंड्स के बाद, ठीक है, जितने भी आपने दे दिए यहाँ पर मिली सेकंड में। लेकिन सेट इंटरवल का मतलब है कि इतने सेकंड के गैप पर रन करते ही रहो, करते ही रहो, करते ही रहो। एक तरह से ये समझ लो कि set interval while infinite while loop के अंदर सेट टाइम आउट है, जो कि हर सेकंड में चलता जा रहा है, चलता जा रहा है, चलता जा रहा है, ठीक है। तो बहुत ही रफ सी एनालॉजी दी है, बट आप लोग समझ जाओ कि किस तरह काम कर रहा है। जैसे मान लो मैं चाहता हूँ कि एक अलर्ट चलता रहे मेरा, मैं यहाँ पर एक फंक्शन देता हूँ और यहाँ पर मैं लिखूँगा अलर्ट और यहाँ पर लिखूँगा सेट इंटरवल, और ये जो फंक्शन है इसको मैं मान लो रन करना चाहता हूँ तीन सेकंड, हर तीन सेकंड पर, ठीक है। तो इसको मैं रिलोड करूँगा यहाँ पर, तब आप लोग देखना कि हर तीन सेकंड में ये रन होता जाएगा। देखो तीन सेकंड में सेट एंड डबल लिख कर आ गया, फिर दोबारा तीन सेकंड में दोबारा से सेट एंड डबल आएगा, फिर तीन सेकंड जैसे ही होगा सेट एंड डबल आएगा, तो ये चलता ही रहेगा, चलता ही रहेगा, चलता ही रहेगा, ठीक है, and so on. I hope कि ये यार आप लोग को एकदम क्लियर है। और मैं यार अब इसको हटा देता हूँ, नहीं बहुत ज़्यादा अनोइंग हो जाएगा हम सब के लिए। अरे भाई मुझे इसे कमेंट आउट करने दो, ओके।
हाँ अब ठीक है, ये भी बार बार जो है दिखाता रहेगा, तो अब ठीक है। अब मैं आप लोग को एक क्विज देता हूँ, आप लोग को एक काम करना है कि जिस तरह से मैंने SetTimeout आपको करके दिखाया, आप मुझे सेट इंटरवल में फंक्शंस विद आर्ग्यूमेंट करके दिखाओ, ठीक है। और ये जो टास्क है वो आप करने वाले हो Replit के थ्रू, और अपनी Repl का जो लिंक है वो इस Repl के कमेंट में आप लोग डाल देना, 46 Repl के कमेंट सेक्शन में, यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में नहीं, Replit के कमेंट सेक्शन में डालना, ताकि मैं आपके कोड को देख पाऊँ सीधा क्लिक करके। आई होप कि आपको सेट इंटरवल और SetTimeout समझ में आ गया कि क्यों यूज़ किया जाता है, क्या होता है। अ, अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही गाइस। अब जिस तरह से हम लोग कैंसिल करते हैं एग्जीक्यूशन SetTimeout का, उसी तरह सेट इंटरवल का हम लोग क्लियर इंटरवल के थ्रू करते हैं। जिस तरह SetTimeout का एग्जीक्यूशन स्टॉप किया जाता है क्लियर टाइम आउट की सहायता से, उसी तरह से सेट इंटरवल के एग्जीक्यूशन को स्टॉप किया जाता है क्लियर इंटरवल की सहायता से। आई होप कि ये भी क्लियर हो गया आपको कि क्लियर टाइम आउट और क्लियर इंटरवल में क्या डिफरेंस है। आपको सिंपली दोनों को टाइमर आईडी देनी होती है, बस सेट, सॉरी क्लियर इंटरवल जो है वो सेट इंटरवल की टाइमर आईडी लेकर उसके एग्जीक्यूशन को स्टॉप कर देता है, ठीक है। मान लो मैं ये चाहता हूँ कि अगर 5 बार मैंने शो कर दिया उसके बाद मैं अलर्ट शो करना बंद कर दूँ, तो मैं ऐसा कर सकता हूँ क्लियर इंटरवल की सहायता से। क्लियर इंटरवल जो भी टाइमर आईडी यहाँ से रिटर्न की गई है वो यहाँ पर मुझे दे देना है और सिंपली मेरा जो एग्जीक्यूशन है वो स्टॉप हो जाएगा। सो अभी के लिए इस वीडियो में इतने ही गाइस। अगर आप लोगों ने JavaScript की Playlist एक्सेस नहीं करी अभी तक तो यहाँ क्लिक करके बुकमार्क कर लेना, यहाँ क्लिक करके सेव कर लेना। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.